है है है्लो एड़र्वर्ण वेरि गूड मारी किसले culture में में प्रुछल्व सुरुकीय था जिस LIVE TOP 12 ख़ाइंतं वो नाइट्रो गुरूाइट में 557 और फिर साइनेट गुरूप आईसो साइनेट गुरूप और मैं यहां पर और अपनों को हिंट करते हैं इसमें आप लोग है एलो गुरूप बॉंड एन नेज टू गुरूप बॉंड एन मोट गुरूप बॉंड सीन साइनो गुरूप या नेट्राइल गुरुप कहते हैं बॉड्ड एंसी गुरुप यानि कि आईसो नेट्राइल गुरुप कहते हैं फिर इसके बाद से सी एंओ साइनेट बॉड एंसी ओ फिर आपको पढ़ाए थायो हाद URL C वांड एंच फिर नाइक्प्रोशं पिर आपने प्राथा इसके बाद एंपर है कि यह था रहा है हईलूफार्म हईलोफार्म है फिर आपने पॉणथा रहता हसों त्री यानी की सॉल्फोनिक ग्रूप टोटल बारा ग्रूप पढ़े थे हम लोग वन टो त्री फोर फाइब सिक्ट सेवन एट नाइन टेन एलेवन तो यह बारा ग्रूप पिछले लेक्चर में मैंने पढ़ाया था यह बहुत इंपोर्टेंट है फंक्शनल ग्रूप अगर और अर्गनिक कंपाउंड मे की पकड़ बनाने चाहते है तो कम्तित कीजिए कमसे कम 30 लेट्चर मेंरे लेक्चर है आजने नंबर 1 वाईसे जी यो सी जेनरल और्गेनिक कमेस्ट्री का लेक्चार नंबर 6 था तो आएए वेलकम है आपनों का मेरी चैनल में अजित कुमार च्रिवास्तो कमेस्ट्री सर्थ अब हम लोग पढ़ेंगे आज इसके आगे का फॉंक्शन गुरूप अज के फॉंक्शन गुरूप में लोग थर्टिन नंबर फॉंक्शन गुरूप करने जा रहे हैं अलकोहर ठीक है उससे तरह से चाट बना लेते हैं चाट में हम लोग बनाएंगे आप फॉंक्शनल गुरूप फॉंक्शनल गुरूप फिर यहां लिखेंगे इसका जेनरल फॉर्मुला क्या होगा उसका जेनरल फॉर्मुला फिर इसका आज हम तरह से एक नया चीज़ एड़ कर रहा है इसमें इसका आम लोग सॉफिक्स यूज करेंगे और तव इसके कमन नियम और फिर इसका आइपक नेम को पढ़ेंगे ठीक है और फिर इसका हम लोग यहां पे एक्जामपल भी पढ़ेंगे तो आज का फंक्शनल गुरूप में और क्या-क्या हम एड़ कर रहा हैं तो यहां पे हम 13 नंबर फंक्शनल गुरूप ले रहे हैं पहले और 13 नंबर में हमारा जो फंक्शनल गुरूप होगा वो होगा बांड ओएच बांड ओएच यानि की अल्कोहल ठीक है तो यह जिसका जिनल फंबला हो जाएगा आर बांड ओएच तो सफिक्स इसका हम लोग युज करते हैं और क्या युज करते हैं और सफिक्स करते ह कमन नम इसका जाता है अलकाइल अलकोहल अलकाइल अलकोहल आई पटने मोटा इसका अलकेल में और जोड़ देते हैं लोग बंग जाता है यह अलके मौन होग अलके मौन होग एक्जामबल देखे अगर आप यहां पे CS3 OH लेते हो तो इसका नाम होता है Methyl Alcohol और ऐसे में इसका नाम होता है Methanol Methanol अगर हम यहाँ पे C2H5 OH ले ले तो Ethyl Alcohol Ethyl Alcohol Ethyl Alcohol सफिक्स याद रखे क्या हम एड़ गर रहे हैं सफिक्स में Ol एड़ कर रहे है All सफिक्स याँ पे चलिए 14 नमबर चेट करते हैं 14 नमबर में हम लोग पढ़ेंगे आप पे Bond S-H Bond S-H यानि कि R-Bond S-H R-Bond S-H इसका जो सफिक्स होगा यह होगा आपका थायो चुबिए सॉलफर को थायो वड़ बते हैं कई बर में बताया हम आप लोगो तो इसका जो होता है इसका जो सफिक्स होता है वैसे में आइपक निम में थायोल वड़ का भी हम इच करते हैं लेकि थायोल को इच करेंगे Common Name में Mercaptown को इच करेंगे आइपक निम में दोनों ही सफिक्स का इच करते हैं लेकिन एक Common Name होता है एक आइपक निम होता है यहाँ पर इसका नाम होता है अलकािल अलकाईल मरकेप्टॉन अलकाईल मरकेप्टॉन तो Common Nation में आगया मरकेप्टॉन Iini od i5 निम में नहीं होता है मरकेप्टॉन Common Nation होता है तो तो मर्केब्टान यहां पर होता है कमर्णिम में अलकाई मर्केब्टान और यहां होता है अलकेब्टान थायोर अलकेब्टान तो सफिक्स मर्केब्टान यूजो रहा है कहां कमर्णिम में सफिक्स थायर यह जो रहा है कहां पर यह आपका आइपक्टनिम में अलकेन थायर तो इसको यहां पर लिखते हैं एक एक्जाम्बर में सिट्टू एजफाइफ एसेच एसेच नाम होगा इसका इथाइल मरकेप्टान और यहां हो जाएगा इत्थे नौग इत्थे नौग तो इसको अलकोहल भी करते हैं थायो अलकोहल भी नाम देते हैं इसको इसका आम लोग नाम थायोग अलकोहल भी नाम देते हैं थायो अलकोहल इसनी नाम देते हैं त्यक्षिक हैं और श्मी और तो अल्ront-पक्ष यह अल्कोहल और यह ऍडुनों लगता है कि लगबग से मैं ए एक की यहां मेंयर बदले इस आपार को हम लोग ठैयो करते इसको इसको बिग तो यह था थायो अल्कोवल और यह है अल्कोवल अब आये हम लोग देखते हैं फिप्टिल नंबर पंदर नंबर नूल पढ़ेंगे इथर इथर का फंक्टिल बॉन्ड ओ बॉन्ड दो इसकी बैलेंसी होती है दो रेडिकल्स होते हैं इसकी जेनल फ्रमुला आर बॉन्ड ओ बॉन्ड आर या आर बॉन्ड ओ बॉन्ड आर डैस आर डैस का मतलब यह हुआ कि डिफ्रेंट अल्क दोनों आप डिफरंट है तो डिफरेंट अलकाइल यहां पर दोनुज़गद मिठायल आप एड़ कर सकते हो। यहां पर दोनुज़गद पर इथाइल, निधायल देथाइल यहां तो सफिक्स में आमनों क्या यूज करते हैं। इनका जो सॉफिक्स होता है वो ओक्सी वर्ड का यूज करते हैं ठीक है ओएक्स वाई ओक्सी तो यहां पे जो कमन में होता है यह नाम होता ही डाई अलकाइल या अलकाइल इत्थर यहां कि दूनों से भर अलकाइल तो डाईल ऑगर ड्ष अलकाइल लिखिए अल्काइल इत्थर मिठाई प्रोपाइल इत्था यहांों और अ सुना-क टैन्धक तो इस्में औलक। एक्जाम्पल देखें इनका जड़ा समझ में आएगा हम एक्जाम्पल लेगते हैं और एक्जाम्पल लेगते हैं C2H5 O bond CH3 मैंने दो एक्जाम्पल लिए ठीक है चरी इसका नाम हो जाएगा डाई मिथायल इथर और यहां हो जाएगा मिथाक्सी अ मिठे medically लेज्ट है अ मिथाक्सी मिथे डाई मिथाइल मिथायल इथ्र इप्र इस reject नाम हो जाएगा कि इथायल इथाइल मिथाइल इथाइल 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 और यहाँ पर नाम होगा इसका मिथाउक्सी इथेन देखिए ओक्सी वर्ड उसी में लगाना है जिसकी कार्बन की संक्या कौम होती है मिथाउक्सी इथेन यहां किसी को मिथाउक्सी किसी को रहे और यह बात कभी दिमाग मतला ना कि यहां पर वहीं आएगा इसको हम ऐसे लिख दें अगर और CS3-O-Bond C2H5 तब भी इसका नाम मिथाउक्सी इथेनी होगा यह सेम नाम होगा यह भी और यह दो नोहीं सेम नाम होगा यहां पुझाएगा इथाइल, मिथाइल, इथार, अल्फाबेटिकल पहले इत और एम, यहां पे मिथाक्सी इथेन, चुकि कार्बन की संक्या यहां कौम है, यहां ज़्यादा है, मिथाक्सी इथेन नाम देंगे, तो यह केस पल समझेना जो जरूरी है, कि ऑक्सी वर्ड किस इसमें लगाते हैं, तो ऑक्सी वर्ड उसमें लगाते हैं, जिसकी कार्बन की संक्या कौम होती है, कार्बन की संक्या कौम होती है, कार्बन की संक्या कौम होती है, कार्बन की संक्या कौम होनी चाहिए, अब हम लोग बात करेंगे, नेक्स्ट, हम लोग बात करेंगे, सुल् कुछ नुबर में हम लोग पड़ेगे आ पर बांट इस बॉं कि सॉलफर आ गया तो यह हो गया इधर इसका क्या वाबू इत्ध्रिसका क्या है अल्कोहल सिर्फी यह तो लिखते हैं तो यह का रता है थायो इत्थ्थ्थर इत्थाड़ यह थायो इत्थाड़ है इसमें आर बाउण एस बाउण आर आर वाउण आर डेस्ट दो बैलेंसी अगर हो दो रेटिकल्स आपको मिलता हो तो सेम अलकाईल है डिफरेंट रखना है इसका जो यह सब्सक्स हो बहुत ज़्यदा किलियर नहीं है लेकिन हम आगे द थायो इथर या अलकाइल अलकाइल थायो इथर या अलकाइल थायो इथर अब आईकर नम के बारे है तो यहां पर आइकर नियन कुछ खास नहीं होता है इसलिए इनका suffix हम ने नहीं लिया है तो बहुत असान है यहां पर अगर हम लोग एजांपल लेते हैं तो यहां पर लेते हैं सीहज़ दी एस बॉंड शीहज़ दीज़ तो चार्माण में डाइमिता इतार अर्फड़ दाइमिताइल थायो इताहल कि यह इताहल मिथाइल थायो इताहल तो इसका दो नाम हो गया एकनाम दो इस सक्ष्मिने बना जाते हैं तो इस तरह से ये मैं आज आप 15-16 जो बताया अभित्त के कार्बोनेल गुरुप के पहले का अब इतने गुरुप में कुछ इसको पुरा नुट कर लिए आप लोग चले ओके तो इसी के अधार पर कुछ इसपिसल कमपाउंड पर इसका अप लोग अलग अलग दस दस नहीं करोगे तो फिर फस जाओगी आगे चलकर प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट इस चाहिए और आप लोग अरगनिक कमपाउंड अगर चाहते हो कमांड हो जाएं 12 वेज़े तक आपको कोई दिक्कत नहों आगे अगर आप साइंस से आगे कुछ भी पढ़ते हो जही मेडिकल की त्यारी करते हो या कमेस्ट्री अनर्स लेंते हो पीजी करते हो कुछ भी तो ऑर्गनिक मुस्ट इंपॉर्टेंट है तो उस और्गनिक में सबसे ददा इंपॉर्टेंट होती है जो आज आपको पढ़ाया जाता है यह समझे कि और अर्गनिक की सुरवा तेंज होती है तीनी चीज तो और परणना होता है एक फॉंक्शन गुरूप दूसरा यह आईउपी सी नु अर्गनिक के इस सारे फॉंक्शन गुरूप को बिलकुल ध्यान से याद कर लो मेरे साथ बने रहो पूरा कंसेप्ट तिले कर लेंगे एक एक पॉइंट तिले करेंगे चलिए अब आजे बढ़ते हैं लोग अब हम लोग यहां पर देखेंगे कुछ एस्पेसल नेम ठीक है दढ़ते हैं आजे जानते हैं इसमें फस्ट नम्रों में है इस से प्रोसेस में इस कंसेप्ट को लेते हैं और उसमें पहला कंपार्ण हम लों लेंगे CH2-Cl2 तो CH2-Cl2 का अगर हम लोगे स्ट्रक्चर त्यार करें तो दो हाइड्रोजन और दो कुल्ड यह नहीं दिखता आपको तो बावो इसका नाम क्या होगा इसका नाम होता है डाई कुलोरो डाई कुलोरो मिठेन डाई कुलोरो मिठेन वैसे में एक और नाम देते हैं इसका मिठिलीन डाई कुल्राइड डाई कुलोरो मिठेन या मिठिलीन डाई कुल्राइड इसका नाम दो देते हैं ठीक है सेकेंड में नम लेते हैं आपे cf2 cl2 बहुत फैमस है बहुत फैमस है जीके में अकसर कहीं न कहीं पुछे जाते हैं यह कंपाउंड cf2 cl2 एस्ट्रक्चर बनाऊगे तो दो फोल्डरीन उपपर निचे लगा दो दो कुल्डरीन ऐसे लगा दो अब यहां पे इसका जो नाम होता है य फोल्डरो कार्वन इस्यस sंटाओ नाम है बहुत फैमस नाम है कुल्रो फोल्डरो कार्वन और कफन गलो奶 यह होती है अब करते होई बताता हूं कहां परूलक के रोग कार्वन इसका एक और नाम है अ फिर योउन बहुत नाम है फिर योऊन और उसको आम्लोग फ्रीजर को के नाम से भी जानते हैं फ्रीजर वहीं है यो फ्रीज में यो गैस होता है जो किसी फिरियोन करते इसको या फ्रीजर करते हैं थार्ड नंबर में जानेंगे इससे बहुत बना रहा है कई किताब भोड़ोगे तो नहीं मिलेगा बाव और बहुत कमी लोग वोते हैं इस तरह के सपड़ाते हैं इसलिए मैं बोलना हूं लगे रहा हूं मेरे साथ और ऐसे चीज औ लगे तो उतना तुमको मैटरियल नहीं मिले इसलिए जरूरी यह कि तुमको लगे रहा हूं और मेरे सारी लेक्चर को ध्यान से देखें और भी एस्पेसल कमपाउंड में ले रहा हूं CCL-3-N0-2 को बदाएगा क्या है कमपाउंड क्या नामें इसका कार्बन में कॉल्रीन इसकी नाम यहां लिखने जा रहा हूं तो यह नाम होगा नाइट्रो कैं कुलूररो फ़र्म का फ़र्मला होता है quarter फोल्रो फ्रमको sangat तो नाइट्रो कोलोर्फम इसका एक और नाम होता है Tri-Kloro-Tri-Kloro-Tri-Ko-L- each is called Tri-Ko-L- Hi-Ko-L की कि के नाम से भी जानते हैं क्लोरो पेक्रीन वह प्हांद नाम Bako क्लोरोट पीक्रेण और सबसे नतलब लब अब अब बताया जा रहा है ये नाम सुनते हुदि मगांत है अर último अरे सरी य कंपीक पॉंट है उतल़ी below पढ़िये पढ़िये मज़िये पढ़िये क्या है पढ़िये जाए उए क्या लिखनाऊ में टी यार गएक जिए हां आपने सही सपढ़ा टी युछ गैस ये कंपाउंट जो देखरें आप यह वहीं कंपाउंड है जो कंपाउंड आप अक्षर सुनते हैं टीयर गैस आशू गैस जो किसी भी पब्लिक के द्वारा अगर सरकारी संस्ता पर पुलिस तो ग्रोप पर या ऑफिस पर हमला किया जाता है तो वहां भीड को बतल भड़काने के लिए भीड को तितर बित करने के लिए वहां पर टीयर गैस का पर्योग किया जाते हैं और उसकी फर्मुला क्या है सिस्यल तरी बांड एन नौटू कई नाम से जाने इसको नाइट्रो कुल्रो फर्म ट्राइक प्लो नाइट्रो मिथेन कुलो पिक्रीन टीयर गैस तो बहुत इंपर्टेंट है इसको कि यहां पर अब हम लोग इन कर में जा रहे हैं यह तो गया दो कोल्रीन दो कोल्रीन तरी अब देखेंगे सिसील फोर यह भी बहुत मतलब ख्यमस कंपाउंड है सिसील फोर इनके चारों पे जो है वह चार कोल्रीन जो हैं वह से इसका नाम तो आप लोग जन्रली ऐसे बता देंगे कार्बन टिट्रा कुल्राइड कार्बन कि चिट्रा कुल्राइड या कि टिट्रा कुलोरो मिधेन सबसे फ्यमस नाम इसका जो है वो है पारिन पारिन के नाम से जानते है और ये बहुत ही प्यमस है नाम को सुने हुं है अपको आ डे एक्स का नाम सुने हुं हावि एक एक एसा विस्फोटक Serve पदार्त है ज इससे बंगोर बनाए राता है तो पारिन एक कामपान जोAK कब़नाए जाता है यह एक एक साथ काम बड तक पदाप्त होते हैं यानि कि बम अगर बनाए जाते हैं उसमें इसका प्रयोद किया जाता है पाइरी लियाद रखेंगे पांच नमबर में देखते हैं अब हम लोग बड़े में साइड के तरफ CS3CN को तो हमने पढ़ा है ठीक है CS3CN CS3C11N नाम क्या दिया इसका हमने हमने नाम दिया इसका इथेन नाइट्राइल देखने में लगता है कि या मिथेन कुछ है लेकिन यह है इथेन नाइट्राइल दुनों कार्बन को एक साथ जोड़ते हैं और नाम नाइट्राइल करते हैं जिस इस कॉल्ड इथेन नाइट्राइल ठीक है छठा नंबर में इसी से जुड़ता हुआ यह अक्सर बच्चों से पुछते हैं तो यह बताते हैं सर आई सो सबस्क्राइड और अपने अड़ कर लिया है इसमें दोनों के दोनों से आइड़ है कैसे समझे अगर बॉंड दोनों कार्बन जुड़ा है तो सैनाइड ही हुआ ना चुकि सैनाइड के पाचा बॉंड जुड़ना है अगर कार्बन से बॉंड जुड़ता है तो सैनाइड अगर ये बॉंड नाइट्रोजन से जुड़ता है तो यह आइसो सैनाइड होता है दोनों में फर्क है बॉंड किसे जूडता है यह ज्यान दिजेगा बॉंड अगर कार्वन जूडता है तो यह सैनाइड अगर बॉंड यह नाइट में जूडता है तो आइसो सैनाइड होता है तो यहां पर इसका नाम क्या दे सकते हैं यहां पर इसका हम इस्ट्रक्चर बनाया है तो एन ट्रिपल बॉंड सी बॉंड सी ट्रिपल बॉंड है दोनों ही देखिए बॉंड से में दोनों सेनाइट गुरूप को फॉलो करते हैं तो इसका नाम होता है इथेन इथेन डाइण नेटराईल मतलब की यह बीच वाला कारवन को इथेन का गेया और दोनों नाइटरीजन को धन्य नेडराईल के उड्यका गया this Is Call इथेन डाइनेट्राइल और अगर हम इसको एक और नाम से जाना है तो बहुत ही फेमस बहुत ही प्यारा सा नाम है और यह नाम है इसका साइनोजेन यह नाम क्या इसका साइनो जेन के नाम से भी इसको जानते हैं जाना जाता है चलिए नेक्स जानते हैं इसी में अगर मैं आपनों से यह पुछ दूँ यह कंपाउंड बता वागो प्रोपेन नाइट्राइड इस कंपाउंड का नाम बता है इस कंपाउंड का स्ट्रक्चर बन लेख दाइन नाइट्राइल है तो प्रोपें दाइन का नाम अप दिए गया इसका बना आ ना है क्या होगा तो डाइन एक तुल तुल ऑं होना चाहिए फर्स्ट और इंड में तो सियन होना चाहिए लेकि बीच में एक और हमको तिन कार्मल लगतार चाहिए तो बीच में एक लगा दो ना यानि कि यह होगी आपका प्रोपेन नैट्राइब अगर आपको बोलों विउटेन डाय नाय तो दूंकर और फस्ट में लगा देना है विच में दो छू गधा तो ना विउटेन डाय राइड हो इस तरह से इस में तुम बना सकते हो यहां पर दिखते हैं नेक्स्ट नमबर लिखते हैं यहां पर आठवा नमबर तो आठवा नमबर में यह जानेंगे यहां पर अब लोग अल्कोहल के तरह बढ़ें में सियस्टिरी ओएज को तो सब्लों जानते हैं कारवन पेद्दीन हाइड्रोजन और एक ओच इस कंपाउंड का बहुत ही असान नाम है मिठाइल अल्कोहल और एक और नाम से जानते हैं हम लोग मीठेन आओल लेकिन इस कंपाउंड के और भी कोई नाम हैं इस कंपाउंड को हम लोग वड़ट एस्प्रिट भी करता है ऊद्देश प्रिट के नाम से भी जाना जाता है तब हम लोग कारागी सिर्फ कार्विनॉल के नाम से भी जानते हैं कार्विनॉल कार्वन और अलकॉर मिलता है कार्विनॉल ठीक है तो इसके अलार पर अगर हम लोग इसको लिखें सिट्टू इसफाइब बॉंड तो इसको ऐसे लिख सकते हैं इसका नाम वैसे तो जरली हम लोगते हैं इथाइल अलकोहल ठीक है इथाइल को लिखते हैं जन्रली लेकिन यह यहां से इथाइल को लिखते हैं और इसका एक और नाम लिखेंगे हम लोगाए मिथाइल कार्बिनौल तो मिथाइल कार्बिनौल इसको एक और नाम जानते हैं लोग इसको शिर्फ अलकोहल के नाम से भी जानते हैं जो अलकॉल हम लोग जन्रल मार्केट में यूज करते हैं पीते हैं जो जबेवरेज करूप में आता है यह था अलकॉल होता है यह क्वाइजन नहीं होता है तो इसको अलकॉल इसको सिर्फ एस्प्रीट के नाम से भी जाना जाता है सिर्फ एस्पिरिट के नाम से भी इसको जाना जाता है दास्वा नंबर है यह CH2 बॉंड CH2 OH है इस कंपाउंड का एक नाम होता बहुत ही फ्यमस नामें जानते हम यह आप लो और यह नाम है इतलीन गलाईकॉल है इतलीन गलाईकॉल या इसको सिर्फ हम लोग गलाईकॉल के नाम से भी जानते हैं कि सिर्फ गलाईकॉल कोinned लिका ओ तब हम लोग यह फ्यम acces टू हे इस OTH करेंगे या इतलीन कराईकॉल करेंगे तब धी यह फ्यम लत'm चलिए अब लोग जानते हैं इसमें अभी तर इतने फंक्शन गुरुप पढ़ाएं इसमें 16 फंक्शन गुरुप में जो जितने भी एस्पेसल कंपाउंड होते हैं जो जेम्रल लाइप में यूज होता है उनके बारे में डिटेल में बता रहां आप लोगो और यह जनकारी ह बन बार बच्चों को होनी चाइए तो इसमें लिए च्श टू बॉ inches bono educated which- nào होता है ह में यहांप इसको नाम लिए तर में गलीइं यह ट्ली सिरोड लिए ilISH अब अब आयूपी सिमने मं नहीं पढ़रा हैं आयूपी सिनने म पढ़ते तो 123 परोपनत्राई ओर परते प्रोपन्स Ineille ओर लगा दे कर 123प्रोपन ड्रा वित्ता नां नेएक आहँआपके आइयूपी शिन JENNी मे μदा रहा हम मैं यहाँ पे special name बता रहा हूं तो यह होगे आपका glycerol या glycerin ने ठीक है 12 नंबर में हम लोग पड़ेंगे यहाँ पे 12 नंबर में R bond OH को हम तोड़ेंगे यहाँ जब R bond OH को हम लोग तोड़ेंगे तो यह बनेगा R bond O minus और H plus बनेगा R bond O minus और H plus यहां पर थोड़ा सा ध्यांत होगे तो इस कंपाउंड को हम लोग कहते हैं अलकॉक्साइड आयन क्या नाम लेते हैं बाबू अलकॉक्साइड आयन उसी तरह से अगर सुचो कि इसमें सीच तरी ओमाना देन तो क्या नाम लेता मिठक्साइड आयन सीटु एच फाइफ बांड ओमानस लोग तो क्या नाम देंगे इथक्षाइड आयन ठीक है उसके वास से सीट्री एच सेवन सीट्री एच सेवन ओमानस देंगे तो क्या नाम लेंगे प्रोपॉक्साइड आयन अगर हम लोग सीट्री सीपर सीट्री और यहां पर एच लगाकर ओमानस कर दें तो आइसो प्रोपॉक्साइड आयन आइसो प्रोपॉक्साइड आयन लिखेंगे और अगर हम लोग इसको सीट्री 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 बॉंड सीट्री ओ मानस लिखें तो इसका नाम जबता है नियो तॉक्साइड इसो प्रोपॉक्साइड आयन इशो प्रोपॉक्साइड और अब इसमें चाहिए तो कोई मेटल को जोड़कर इसका एक और कंपाउंड बना सकते हैं तो अब इसके अलहार पर हम लोग कई कंपाउंड बनाएंगे जो सोड होगा यह अब हम लोग बनाने जो जा रहा है वो है यहां ध्यान दिजेगा अगर मैं आपसे पुछूं इग्जाम्पल के तौर पर यहां पर सोडियम पोली तो डियुक्ताइड क्या नाम होगा इनए ओस सोडियम इसके अनभी में क्या होगा इन ओसी क्या होगा तो सोडियम इटल इबस किrobeे लगते हैं इन ओर सिट्टू एज फाइफ इसी तरह से हम लोग और बना सकते हैं अगर हम लोगों से यह का जाए कैल्सियम मिध्थाक्साइड बनाना है तो कैल्सियम और यहां पे लेता है तो यहां मानस दिखाने की जरूत नहीं चोंकि प्लस आगया है कैल्सियम तो शीएश थी ओक वोड़ दॉइस इसकौल कैल्सियम इसमें कैल्सियम और यह इफक्षाइड आन आने पॉन्ड बार दे हैं लेकिन अक्सर हम लोग अपने इक्वेशन डियक्शन में उसको क लेकिन यह चीज तब लिखते हैं जब अमनों को कोई स्ट्रक्चर यहां से तोड़कर इसको अलग दिखाना होता है यह मानस वन यह मानस वन है तो हम लोग को आपे लेते हैं नहीं तो हम जेनरली इस तरह से लिखेंगे यह इसका सभी तरीका है लिखने का कैल्सियम इसमें हैं को पोटाइसिय। मिठ आक्साइड कि Meng कालसियम के यह यहां प्रोक्साइड डिए क्वाइड तो कि तो समय आगे होगा कैसे बढ़ा आए मैं यहां पर लिख करता हूं पताशियम मिठक साइड का फ्रुमन पिख है मिठेक साइड पहले लिखलो अगर ब्रोनम है तो PhD OH और क्लावाफ से बतावी और इसमें किया लागा दो पताव और इसको इसेनल कुँफ़ यहां पे ग्डेंलागाद फेलर सवारी में अगरावालो नाक पताव는데 तो सीटू वेज़ फाइफ फू ठीक है चुकि कैल्सियम पे चार्ज प्लास टू होती है तो होल ट्वाइस करके कैल्सियम निक दो तो यह हो जाएगा कैल्सियम इस तरह से आप लोग यह कंपाउंड बना सकते हो तो आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ लिए कार्बोनिल ग् अब के ले बाइब।